तो दोस्तो हमारी जो जीन्स की पैंट होती है उसमें अक्सर इस तरीके से होल हो जाती है कई बार हमारी पैंट फड़ जाती है और कई बार पैंट जल भी जाती है जिस बजासे हमारी पैंट में ये प्रोब्लम हो जाती है पहले हम पैंट को उल्टा कर लेंगे ठीक है तो जो होल हम आपको सीधी साइड में दिखा रहे थे हैं वह होल यह आ चुका है तो इस होल पर जो दागे होती हैं इसको हम कट कर देंगे इस तरीके से यह देखें तो देखिए हमने पट्टी ले लेना है जो पट्टी हम सेरट पर लगाते हैं तो यह पेपर पट्टी है चिपकने वाली पट्टी है आप चाहें तो पेश्टिंग का जो कॉलर वाली पेश्टिंग होती है वो वाला बुकरम भी ले सकते हैं देखिए हमने सेरट वाली लेंगे ये देखें तो ये जो होल है इस होल को हमें इस तरीके से मिला कर रखेंगे पहले इसमें गैफ नहीं होना चाहिए बीच में इस तरीके से नहीं होना चाहिए उसके बाद हम पिरेस लगा लेंगे पहले तो आप चाहें इस पट्टी को इस तरीके से थोड़ा और पतल तो देखिए हमने पट्टी को चिपका दिया है आप देख सकते हैं अब उसके बाद हम इस पैंट को सीधा कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ से भी इस तरीके से पिरस लगाएंगे सीधी साइड में इस पट्टी को हमने बिल्कुल फिनीशिंग के साथ में चिपका दिया है तो आईए अब हम आपको मसीन पर लेकर चलते हैं चाहे आपकी अमेरिला बड़ी मसीन हो और चाहे आपकी छोटी हापसेटल मसीन हो दोनों से हम आपको बताएंगे किस तरीके साब को ये रफू करना है तो दोस्तो मैं हूँ अकील खान और आप देख रहे हैं अकील फैसन डिजाइनर तो सबसे पहले हमको दिहान लखना होगा बिल्कुल सेम कलर का मैच का धागा चाहिए हमको जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरीके साब चेक करके देख लेंगे उसके बाद हमको इसी सेम कलर का धागा वाविन केस में लगा देना है देखिए हमने इस तरीके से वाविन केस में धागा लगा देना है उसके बाद है कि हमने यहाँ पर मस्कीन में इस तरीके से लगा दिया तो देखें यह वाला धागा हम उपर चलाएंगे उसके साथ में हम सेम इसी कलर का हमने इसमें धागा भर लिया है तो यह हम डबल धागा उपर से चलाएंगे तो देख adversary मैं तो यहाँ पर रफू करूँगा तो मुझे तो 1 कलर का धागा चाहिए अगर मुझे यहाँ पर रफू करना होता तो यहाँ पर मुझे दो कलर के धागे चाहिए एक क्रीमी कलर का और एक नीले कलर का तो देखे, सबसे पहले हम यह वोबिन लगाएंगे इस पर, यह देखे, इसको हम बिल्कुल उपर कर देंगे, उसके बाद अब हम रील लगा लेते हैं, यह देखे, तो अब हम इन दोनों धागों को एक साथ लगाएंगे, अब देखे, अब हम निडल में, सोई में धाग़ डालेंगे, यह देखें दोस्तों, आईए हम रफू करना शुरू कर लेते हैं, तो देखिए जो कटा हुआ कपड़ा है, इससे थोड़ा सा हटा कर, यानि आदा इंच हटा कर यहां से हमें एक सिलाई रगाएंगे इस तरीके से, बिल्कु थोटी सिलाई चलाएंगे यहां पर तो इस तरीके से गुमा कर ले आएंगे यहां पर, तो देखिए हम इस तरीके से लाई चलाएंगे यहां, देखिए अब मैंने आपको बताया था, चाहे अम्रेला मसीन हो, चाहे हावड़ा है, हाप सेटल चोटी मसीन हो, उसके लिए आपको यहां पर क्या ध्यान देना है, तो देखिए अगर आपकी अम्रेला मसीन है, यह वाली जो मसीन में आपको दिखा रहा हूँ, तो सिलाई करते हैं, जो आप रफू करेंगे, मसीन चलाएंगे, तो इस तरीके से दबाना है, क्य देखिए अगर छोटी मसीन है, हाप सेटल मसीन है, तो यहां पर हमारा बूट उठाने का सिश्टम होता है, इसको यहां से हम बूट को उठाएंगे, यह देखिए, यहां से इसको थोड़ा सा उठाना है, जो हम सिलाई को बैक करेंगे, तो हम थोड़ा सा इसको इस तरीके स उठाना होगा हाद से और इसी तरीके से सिलाई को आगे पीछे करके चलाएंगे इस तरीके से हम आगे पीछे करेंगे और बिल्कुल धनी सिलाई चलाएंगे बिल्कुल सिलाई टांके से तांका बिल्कुल मिलाकर चलाएंगे इस तरीके से टॉझ सहति हैं। कि हम सिलाई के तो सिलाई को अगे पीछे कर रहे हैं। तॉझ सब्छा तो यूं river यूं तो यह दोस्तों कितनी खुछ यू धागा थोड़ा सा अलग है, सेम मैच का नहीं है ठोड़ा सा फरकैं। तो